दोस्तों, अगर आप भी एक C S C V L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप CSC आईडी के माध्यम से pm Surya Ghar Yojana का सर्वे का काम किस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। इसकी लाइव जानकारी आपको आज की इस वीडियो के अंतर्गत देने वाले हैं, तो वीडियो में बिल्कुल लास्ट तक बने रहें। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो pm Surya Ghar Yojana के अंतर्गत काम करने से पहले आपको सबसे पहले प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। आप यहाँ पे सर्च करेंगे पीएम सूर्य घर, इस वाली एप्लीकेशन को आपको आपके मोबाइल पे डाउनलोड कर लेना है। Then जैसी डाउनलोडिंग कंप्लीट हो जाती है आपको यहाँ पे ओपन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जिसके बाद में कुछ इस तरीके से pm Surya Ghar muft bijli yojana का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पे स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जिसके बाद में कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे चार ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अगर आप एक CSC VLE हैं तो आप यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे CSC Login इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे CSC VLE वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे परमिशन दे देनी है। इसके बाद आप अपनी CSC आईडी यहाँ पे इंटर करेंगे। पासवर्ड में आपको आपके CSC के साथ में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है आप यहाँ पे इंटर करेंगे। अगर आपकी आईडी अभी यहाँ पे लॉगिन नहीं हो रही है तो आपको यहाँ पे कुछ टाइम वेट करना होगा। Then आप यहाँ पे कैप्चा फिल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से आपका डैशबोर्ड आप सभी के सामने ओपन होके आ जाता है। अब आपको फिर से यहाँ पे परमिशन पे अलाउ कर लेना है। आपने जितने भी सर्वे यहाँ पे किए होंगे वो नंबर आपको देखने को मिल जाता है। एक नया सर्वे करने के लिए आप यहाँ पे स्टार्ट सर्वे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। कुछ इस तरीके से फॉर्म आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब सबसे पहले आप यहाँ पे एप्लीकेंट का एक मोबाइल नंबर फिल करेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे पूछा जाएगा क्या एप्लीकेंट pm Surya Ghar Yojana के तहत सोलर प्लांट लगाने में रुचि रखता है। आप यहाँ पे यस वाले ऑप्शन पे टिक करेंगे। इसके बाद में आपको पूछा जाता है क्या एप्लीकेंट के पास सोलर प्लांट लगाने के लिए कंक्रीट की छत या फिर कोई अन्य जगह उपलब्ध है। आप यहाँ पे भी टिक करेंगे, इसमें भी आपको यस वाले ऑप्शन पे टिक कर लेना है। इसके बाद में आपको पूछा जाता है एप्लीकेंट जिस भी जगह पे सोलर प्लांट लगाना चाहता है उस जगह का स्वयं मालिक है या फिर रेंटेड है, आपको उसका सिलेक्शन यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग कर लेना है। इसी के बाद में आपको यहाँ पे अगला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपको यहाँ पे पूछा जाता है एप्लीकेंट जिस भी छत पे सोलर प्लांट लगाना चाहता है उसका स्वयं मालिक है या रेंटेड है, उसका सिलेक्शन आप यहाँ से कर लेंगे। इसके बाद में आपको नीचे की ओर में स्क्रॉल कर लेना है। आपको यहाँ पे सबसे पहले कस्टमर का फुल नेम इंटर करना होगा। इसके बाद आप यहाँ पे स्टेट का सिलेक्शन कर लेंगे और इसी तरीके से आपको नीचे डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन कर लेना है। इसके बाद में इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी का सिलेक्शन आपको यहाँ से कर लेना है। आपके स्टेट की जो भी इलेक्ट्रिसिटी कंपनी होगी उसका सिलेक्शन आप यहाँ से कर लेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पे कंज्यूमर नंबर इंटर करना होगा जो कि आपको आपके बिजली बिल के खाते में देखने को मिल जाता है। इसके बाद आप फिर से नीचे की ओर में स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे अपने बिजली का बिल अपलोड करना होता है। आप पिछले छः महीने का कोई भी बिजली का बिल यहाँ पे अपलोड करेंगे। इसके बाद में एप्लीकेंट की ईमेल आईडी आपको यहाँ पे इंटर करनी है। इसके बाद में एप्लीकेंट जिस भी जगह पे सोलर सिस्टम लगाना चाहता है उसका जो भी एरिया होगा वर्क फीट में आप यहाँ पे इंटर करेंगे। साथ ही में उसकी एक फ़ोटो आपको यहाँ पे अपलोड करनी होगी।
इसके बाद आप यहाँ पे कैप्चा फिल करके इस वाले बॉक्स पे टाइप करेंगे। जैसे आपकी कंप्लीट डिटेल यहाँ पे फिल हो जाती है, इसके बाद में नीचे आपको डिक्लेरेशन पे टिक कर लेना है। नीचे की ओर में स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका सर्वे यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है। आपको यहाँ पे पर सर्वे पे चौबीस रुपये का कमीशन csc के माध्यम से दिया जाता है। सर्वे कंप्लीट हो जाने के बाद में pm surya ghar yojana के जो भी एम्प्लॉय होंगे उनके द्वारा कस्टमर को कांटेक्ट कर लिया जाएगा और कस्टमर जिस भी प्रकार के यहाँ पे सोलर सिस्टम लगाना चाहता है वो लगा दिया जाता है। तो इस तरीके से आप csc के माध्यम से pm Surya Ghar Yojana के अंतर्गत सर्वे का काम स्टार्ट कर सकते हैं। I hope आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और csc से रिलेटेड इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। हम मिलते हैं आपको फिर से किसी एक नए वीडियो के साथ।